जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. तो दोस्तों, आज के अपडेट सीरीज के वीडियो में मैं आप लोगों को जिन महत्वपूर्ण न्यूज़ों के बारे में बताऊंगा उनमें अमेरिकी कंपनी Northrop Grumman को मिले हुए E two D Hawkeye aircraft के कॉन्ट्रैक्ट से लेके इटालियन aircraft carrier के ऊपर एफ थर्टी फाइव बी के सर्टिफिकेशन और j 20 aircraft के 2D Thrust Vectoring nozzle से शुरू करके Royal Navy के नया सबमरीन तक शामिल है। तो डिटेल में इन विषयों के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में जानकारी दिया गया है कि Northrop Grumman कंपनी, जो कि अमेरिका के एक बहुत बड़े कंपनी है, उसे France के तरफ से 100 मिलियन डॉलर के एक कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है, जिसके तहत कंपनी द्वारा French Navy के E two D Hawkeye एयरक्राफ्टों के लिए सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा। दोस्तों, ये जो कॉन्ट्रैक्ट है इसके तहत कंपनी को France के साथ एक नया कोऑपरेशन का भी मौका मिलेगा, जिनमें aircraft रिलेटेड इक्विपमेंटों के सप्लाई के अलावा सपोर्ट और aircraft रिलेटेड इक्विपमेंटों के प्रोडक्शन तक शामिल है। इवन अमेरिका के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि ये France के द्वारा खरीदे जाने वाले तीन E two D Hawkeye एयरक्राफ्टों के समझौते में भी मददगार होगा। इवन दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि पिछले साल के जुलाई के महीने में ही अमेरिकी गवर्नमेंट की तरफ से France को तीन E two D Hawkeye aircraft और उसके एसोसिएटेड इक्विपमेंटों को बेचने के लिए अनुमति दिया गया था, जिसका लागत करीबन 2 बिलियन डॉलर है। और दोस्तों, France दुनिया में अमेरिका के अलावा उन प्रमुख दो देशों में शामिल है जो E two D Hawkeye एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करता है। मतलब अमेरिका के अलावा जहाँ पे Japan जैसे देश इसका प्रमुख उपभोक्ता है, तो वहीं पे France ऐसे एयरक्राफ्टों का तीसरा महत्वपूर्ण उपभोक्ता है। और aircraft कैरियरों के मामले में अगर देखा जाए तो France एकमात्र अमेरिका के अलावा ऐसा देश है जो aircraft कैरियर के ऊपर ऐसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करता है। E two D Hawkeye असल में एक airborne early warning and control aircraft है जो aircraft कैरियर के ऊपर से ऑपरेट हो सकता है। बेसिकली इसके आकार की वजह से ये आसानी से कैटापुल्ट लॉन्चिंगों के द्वारा लॉन्च किया जा सकता है, जो कि aircraft कैरियर के सर्वेलेंस को काफी हद तक बढ़ा देता है। इवन अगर देखा जाए तो अमेरिका और France के अलावा दुनिया में ऐसे कोई भी देश नहीं है जो फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्टों के बेस पे बना हुआ एवैक्स एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल aircraft कैरियर पे करता हो। रशिया, चाइना और भारत जैसे देशों के द्वारा हेलीकॉप्टर से निर्मित एवैक्स का ही इस्तेमाल अपने aircraft कैरियर के ऊपर किया जाता है। दोस्तों, अब चलिए दूसरा अपडेट, मतलब रशिया के द्वारा सीरिया में हाल ही में परीक्षण किया गया नया हथियारों के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में रशिया में रोसिया वन टीवी चैनल नामक एक न्यूज चैनल में कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया कि रशिया के जाला एरोस्पेस कंपनी के तरफ से निर्मित किया हुआ लेंसेट और के why we loitering munition का इस्तेमाल हाल ही में सीरिया में एक स्ट्राइक में किया गया है। दोस्तों, ये जो लेंसेट हथियार है यह असल में तीन केजी वॉरहेड वाला कैटापुल्ट से लॉन्च किए जाने वाले एक हथियार है, जिसे लेकर रशियन न्यूज एजेंसी का दावा है कि हाल ही में इसका इस्तेमाल करते हुए सबसे पहले तो एक आतंकवादियों के ट्रक को तबाह किया गया, जबकि दूसरा बार इसका इस्तेमाल करते हुए आतंकवादियों का एक मशीन गन पॉइंट को भी तबाह किया गया। जबकि दूसरे तरफ जो रशियन न्यूज एजेंसी में के why हथियार का ब्यौरा दिया जा रहा है, उसमें काफ़ी सारा डाउट है, क्योंकि इसे लेके ये कहा जा रहा है कि 2015 में इसका इस्तेमाल किया गया था, लेकिन 2019 तक इन हथियारों का वजूद के बारे में कोई जानकारी नहीं था। दोस्तों, इन हथियारों का इस्तेमाल रशिया के कमांडो के द्वारा किया गया है और मिशन के बाद मिशन के सक्सेस को लेके भी कई सारे दावे किया जा चुका है। लैंसेट हथियारों को बेसिकली रशिया के जाला एरोस्पेस के द्वारा डिज़ाइन किया गया है और इसके चीफ डिज़ाइनर की तरफ़ से यह भी जानकारी दिया गया है कि ये एक ऐसा हथियार है जो कॉम्बैट सिचुएशन में इस्तेमाल के लिए परफेक्ट है और ये एक ड्रोन के द्वारा ऑपरेट होता है। इसे ज़मीन में स्थित कैटापुल्ट लॉन्चिंग के द्वारा लॉन्च किया जा सकता है, साथ ही साथ जहाजों के द्वारा भी इसे आसानी से लॉन्च किया जा सकता है। इवन दोस्तों, कंपनी के अधिकारियों का ये भी दावा है कि इसे छोटे आकार के बोटों के द्वारा भी ऑपरेट किया जा सकता है और हर एक प्लेटफॉर्म में ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ अपने टारगेट को निशाना बनाता है। जबकि दूसरी तरफ़ रशिया के रैप्टर क्लास पेट्रोल बोट मतलब प्रोजेक्ट 03160 में भी इन हथियारों को इंस्टॉल किया गया है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं वीडियो का तीसरा अपडेट मतलब इटालियन aircraft कैरियर और एफ़ थर्टी फाइव बी के ऑपरेशन के बारे में। हाल ही में यूएस नेवी के द्वारा जानकारी दिया गया है कि 20 अप्रैल 2021 के दिन इटालियन नेवी के फ्लैगशिप जहाज़ आईटीएस कबोर को एफ़ थर्टी फाइव बी एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल करने के लिए सेफ़ सर्टिफिकेशन मिल चुका है। मतलब अब ये aircraft carrier F thirty five B एयरक्राफ्टों को ऑपरेशनली इस्तेमाल कर सकता है। तो दोस्तों, इटली अपने aircraft कैरियर के फ्लीट को मज़बूत करने के लिए बीते कई सालों से प्रयास कर रहा है, जिनमें एक प्रक्रिया तो इन aircraft कैरियर के ऊपर इस्तेमाल होने वाले फाइटर एयरक्राफ्टों के अपग्रेडेशन भी है। फ़िलहाल इटली के इन aircraft कैरियरों के ऊपर हैरियर एयरक्राफ्टों का ही इस्तेमाल किया जा रहा था और अब इटली इसमें एफ़ थर्टी फाइव बी को शामिल करने के बाद संभावित हैरियर एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करेगा। दोस्तों, ये जो इटली का aircraft कैरियर है, ये असल में शॉर्ट टेक ऑफ़ और वर्टिकल लैंडिंग कैपेबिलिटी वाला aircraft कैरियर है। मतलब इसमें राफेल या एफ़ एटीन सुपर हॉर्नेट जैसे एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल नहीं हो सकता है और इसी वजह से इटली द्वारा सिर्फ़ हैरियर का ही इस्तेमाल अब तक किया जा रहा था। फ़िलहाल इटली के फ्लीट अपग्रेडेशन के लिए इटली द्वारा ऐसे पंद्रह एयरक्राफ्टों को परचेस करने का इरादा बनाया जा रहा है, जिनमें से दो एयरक्राफ्टों का डिलीवरी 2020 में ही इटालियन नेवी को किया गया है। जबकि इसके अलावा इटालियन एयरफोर्स द्वारा अमेरिका से ऐसे बारह एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए ऑर्डर प्लेस किया गया है, जबकि इटली के एयरफोर्स ऐसा टोटल साठ एयरक्राफ्टों को परचेस करना चाहता है। दोस्तों, ये जो आईटीएस कवोर है, ये असल में काफ़ी छोटे आकार के aircraft कैरियर है, जिसका लंबाई सिर्फ़ दो मीटर और वज़न सत्ताईस हज़ार टन है और इसमें स्की जंप रैंप का इस्तेमाल किया जाता है ताकि एयरक्राफ्ट को शॉर्ट टेक ऑफ़ कराया जा सके। इटली अपने aircraft कैरियर के फ्लीट में एफ़ थर्टी फाइव बी को शामिल करने के बाद फ्लीट के ताकत को काफ़ी ज़्यादा मज़बूत कर सकेगा, क्योंकि खाली ये कोई शॉर्ट टेक ऑफ़ और वर्टिकल लैंडिंग वाला aircraft नहीं, बल्कि एक ऐसा फिफ्थ जनरेशन के फाइटर aircraft है जो इटली के हर एक दुश्मन देश को आसानी से काउंटर कर सकेगा। दोस्तों, अब चलिए j 20 के बारे में जानते हैं और हाल ही में ग्लोबल टाइम्स में एक पुराने चाइनीज़ पायलट के बयान को कोट करते हुए दावा किया जा रहा है कि संभावित आने वाले समय में ज़्यादातर j 20 एयरक्राफ्टों में 2D Thrust Vectoring इंजनों का इस्तेमाल किया जाए। दोस्तों, एक चाइनीज़ एयरफोर्स के पायलट जो कि j 20 fighter aircraft को फ्लाई कर चुके हैं, उनका मानना है कि चाइना अपने इन एयरक्राफ्टों में मैन्यूवरेबिलिटी और स्टेल्थ कैपेबिलिटी को बढ़ाने के लिए 2D thrust vectoring nozzle वाले इंजनों से एयरक्राफ्टों को अपग्रेड करेगा। और दोस्तों, यहाँ पे थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल वाले इंजनों का मतलब ये होता है कि ऐसे इंजन जो अपने थ्रस्ट को अलग अलग डायरेक्शन में मोड़ सकता है। और दोस्तों, ऐसे इंजनों के थ्रस्ट के मोड़ने का क्षमता एयरक्राफ्ट के मैन्यूवरेबिलिटी के ऊपर पकड़ को और मज़बूत बनाता है, जबकि थ्रस्ट वेक्टरिंग के मामले में भी दो तरीके के डिफरेंट थ्रस्ट वेक्टरिंग होता है। दोस्तों, इससे पहले आप लोग थ्री थ्रस्ट वेक्टरिंग जैसे टर्म्स भी सुने होंगे, जहाँ पे मतलब ये है कि ये जो थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल है, ये तीनों डायमेंशन में मतलब हर दिशा में मोड़ सकता है। जबकि चाइना के द्वारा जो टू थ्रस्ट वेक्टरिंग का बात कहा जा रहा है, ये एक ऐसा इंजन होगा जो कि दो डायरेक्शन में ही अपने नोजल को मोड़ सकेगा। दोस्तों, थ्रस्ट वेक्टरिंग इंजनों में जहाँ पे three D thrust vectoring aircraft के मैन्यूवरेबिलिटी को ज़्यादा मज़बूत करता है तो वहीं पे टू डी थ्रस्ट वेक्टरिंग को लेकर कहा जा रहा है कि ये आकार में रेक्टेंगुलर हो सकता है और इस वजह से इसका रेडर क्रॉस सेक्शन मतलब radar signature three D thrust vectoring engine के तुलना में कम होगा। जबकि थ्री डी थ्रस्ट वेक्टरिंग इंजनों को बेसिकली सर्कुलर शेप में ही डिज़ाइन किया जाता है, जो रेडर क्रॉस सेक्शन को टू के तुलना में थोड़ा बहुत बढ़ा सकता है। दोस्तों, चाइना द्वारा अपने एयरक्राफ्टों में ऐसे इंजनों के इस्तेमाल का बात तो कहा जा रहा है, लेकिन क्या चाइना के पास इतना कैपेबिलिटी है कि ऐसे इंजनों का डेवलपमेंट चाइना फ़िलहाल कर सके? फ़िलहाल दोस्तों, अगर चाइना के करंट सिचुएशन को देखा जाए तो चाइना द्वारा अपने इंजनों के डेवलपमेंट के काम किया जा रहा है। मतलब अब तक चाइना सफलतापूर्वक अपने इंजन का डेवलपमेंट नहीं कर सका। चाइना डब्ल्यू एस टेन और डब्ल्यू एस फिफ्टीन जैसे इंजनों के डेवलपमेंट में अपना दमखम तो लगा रहा है, लेकिन फ़िलहाल अगर j 20 के इंजन के मामले में देखा जाए तो चाइना रशिया से ही इंपोर्ट किया हुआ थर्ड जनरेशन के इंजनों का ही इस्तेमाल कर रहा है। दोस्तों, चलिए वीडियो का सबसे आखिरी अपडेट मतलब Royal Navy के नया सबमरीन hms anson के बारे में जानते हैं। दोस्तों बीएई सिस्टम के प्रेस रिलीज़ के जानकारी के मुताबिक Royal Navy के लिए बनाए जाने वाले सात एस्ट्यूट क्लास के अटैक सबमरीनों में से पांचवा सबमरीन मतलब hms anson को हाल ही में मतलब 20 अप्रैल के दिन लॉन्च किया गया। 7400 टन के भारी भरकम ये सबमरीन असल में Royal Navy के लिए बनाए जाने वाले नया जनरेशन के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन है, जिसे दिसंबर महीने में ही एक सेरेमनी के तहत एंसॉन नाम दिया गया था। दोस्तों, Royal Navy के ये जो सबमरीन है, इसका लंबाई करीबन 97 मीटर मतलब करीब करीब 318 फीट एंड 3 इंच है, जबकि ये सबमरीन के चौड़ाई करीबन 11.3 मीटर मतलब 37 फीट 1 इंच है और सबमरीन का ड्रॉट 10 मीटर मतलब करीब करीब 32 फीट 10 इंच के आसपास है। इसमें दो रॉयल्स रॉयस के पीडब्ल्यूआर रिएक्टर का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा इसमें एमटीयू 600 किलोवाट के डीजल जनरेटर भी है। ये जो सबमरीन है, ये 13 नॉट्स मतलब करीब करीब 56 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से समुद्र के नीचे से तैर सकता है, जबकि इसका रेंज अनलिमिटेड है। माना जाता है कि इस क्लास के सबमरीन 300 मीटर के गहराई तक जा सकता है और इसे ऑपरेट करने के लिए 98 क्रू मेंबर का आवश्यकता पड़ता है, जबकि ये सबमरीन 109 क्रू मेंबरों को एकोमोडेट कर सकता है। सबमरीन में थेल्स कंपनी के द्वारा बनाया हुआ सोनार 2076 का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा कई सारे अन्य यूरोपियन कंपनियों की तरफ़ से बनाया हुआ आधुनिकतम इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है। हथियारों के रूप में इसमें टोटल छह इक्कीस इंच के मतलब 533 मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब है, जिसका स्टोरेज क्षमता करीबन अड़तीस हथियारों का है, जबकि इसके अलावा इसके टॉर्पेडो ट्यूब से Tomahawk block four cruise missile और स्पेयर फिश हैवीवेट टॉर्पेडो को लॉन्च किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।